नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। Bihar के अधिकारियों के लिए Patna Highcourt की तरफ से बड़ा फरमान जारी किया गया है। बता दें आपको कि Patna Highcourt का ये साफ तौर से कहना है कि जो अधिकारी हैं वो बात नहीं सुनते, आदेश का पालन नहीं करते, जिस वजह से अब उन तमाम अधिकारियों पर कार्रवाई की जाएगी। इतना ही नहीं, Patna Highcourt ने ये भी कहा है कि या तो अधिकारियों को आदेश का पालन करना होगा या फिर उन्हें जेल भेज दिया जाएगा। अब ये अधिकारी कौन है और आखिर क्या हुआ है Patna Highcourt में और क्या कुछ आदेश जारी किए गए हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको विस्तार से बताते हैं। बता दें कि Patna Highcourt ने अधिकारियों को चेताया है, अदालती आदेश का पालन करें या जेल जाने को तैयार रहें। कोर्ट ने तेजी से बढ़ रही अवमानना याचिका को लेकर चिंता जताई है। कोर्ट की तरफ से अवमानना की करीब 9000 याचिकाएं सुनवाई के लिए लंबित हैं। इसका सीधा मतलब है कि अदालती आदेश का पालन नहीं किया जा रहा है। जस्टिस संदीप कुमार की एकल पीठ ने कहा है कि जो लोग न्याय की उम्मीद लेकर आते हैं और जब उनके पक्ष में कोर्ट का आदेश होता है तो संबंधित अधिकारी उसका पालन नहीं करते हैं। अदालती आदेश का पालन नहीं होने पर उन्हें बाध्य होकर अवमानना याचिका दायर करनी पड़ती है। उन्होंने कहा है कि संबंधित अधिकारी के सामने अब केवल तीन विकल्प है, ऊपरी अदालत का स्टे ऑर्डर दिखाएं, अदालती आदेश का पालन करें या फिर जेल जाने के लिए तैयार हो जाएं। अवमानना मामले में बहस की कोई गुंजाइश नहीं है। कोर्ट ने कहा है कि अब हर दिन 100 अवमानना याचिका पर सुनवाई की जाएगी। कोर्ट ने कहा है कि जो लोग समय सीमा के भीतर अदालती आदेश का पालन नहीं करेंगे वे खामियाजा भुगतने को तैयार रहें। यह दुर्भाग्य की बात है कि अदालत का आदेश लेकर भी लोग इधर से उधर घूम रहे हैं, उस पर अमल नहीं किया जा रहा है। संबंधित अधिकारियों की नींद तब टूटी जब अवमानना की याचिका दायर की जाती है, लेकिन अधिकांश मामले में अवमानना याचिका दायर होने के बाद भी कार्रवाई नहीं होती है, क्योंकि अधिकारियों को मालूम होता है कि तुरंत सुनवाई नहीं होगी। जब अवमानना मामले में अधिकारी को कोर्ट में हाजिर होने का आदेश दिया जाता है और तब आनन फानन में आदेश का पालन किया जाता है। ऐसे में कोर्ट ने हिदायत देते हुए कहा है कि संबंधित अधिकारी अब भी सजग हो जाएं और तत्परता के साथ अदालती आदेश का पालन कर ससमय शोकॉज दाखिल करे, नहीं तो सजा के लिए तैयार हो जाए। कोर्ट के इस रुख के बाद अब लोगों की उम्मीद जगी है कि उन्हें न्याय मिलेगा। अगर समय पर अदालती आदेश का पालन हो जाए तो अवमानना याचिका दायर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके साथ ही महाधिवक्ता ललित किशोर ने भी इसे गंभीरता से लिया है और कहा है कि जल्दी ही इस समस्या का समाधान होना चाहिए। तो बता दें आपको कि कोर्ट के फैसले आने के बाद भी अधिकारी जो है उस फैसले को नहीं मानते हैं, जिस वजह से बेबस होकर जो फरियादी होते हैं, जो लोग होते हैं, उन्हें अवमानना याचिका जो है वो दायर करनी पड़ती है, जिसे लेकर Patna Highcourt ने सख्ती दिखाई है और ये कहा है कि इस वक्त कोर्ट में जो है वो अवमानना याचिका की अगर हम बात करें तो 9000 अवमानना याचिका है, जिसे लेकर Patna Highcourt ने ये साफ कर दिया है कि अगर अब अधिकारी ने कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं किया तो उन्हें जेल भी भेजा जाएगा। और यही वजह है कि अधिकारियों को ये साफ हिदायत दी गई है कि जल्द से जल्द आदेश का पालन करें, नहीं तो जेल जाने के लिए तैयार हो जाएं। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।